आप सभी को maithilpratibha चैनल में स्वागत है। आज मैं बनाऊंगी गोझिया। गोझिया बनाने के लिए ली है 500 ग्राम चने की दाल और इसमें पानी डाल करके धुल करके फेंक दूंगी दो बार। तीसरी बार में मैं क्या करूंगी, इसमें पानी डालूंगी और इसे रात भर के लिए फूलने के लिए रख लूँगी। वैसे आप घंटा से कहेंगे तो पाँच से छः घंटा इसे मैं फुलाऊंगी। सुबह मैं इसमें से पानी छान लूँगी और इसमें डालूँगी दस हरी मिर्च, दस कली लहसुन और एक इंच अदरक का टुकड़ा डाल करके ग्राइंडर जार में डाल करके पीस लूँगी। चने की दाल, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च सभी को मैं पीस करके रख ली है और इसमें स्वाद के अनुसार मिलाऊंगी नमक। अब मैं गेहूं के आटे को पूरी बना ली है और इसमें ये पीसी हुई दाल, हरी मिर्च, अदरक, लहसुन, नमक डाल करके मैं मिला करके रखी है, वो इसमें भर लूँगी और ऐसे दोनों तरफ से इसे ज्वाइंट कर दूँगी। बस दबा दबा करके ज्वाइंट कर लिया है ताकि ये खुले ना। तो आप इसे ऐसे भी रख सकते हैं और चाहे तो इसमें ऐसे करके गूँथ देंगे तो देखने में अच्छा लगेगा। तो मैं इसे pidikiya की तरह गूँथ लूँगी। तो इसी तरह से मैं सभी को भर ली है। इतना सारा गोझिया मैं तैयार कर ली है। अब गैस जलाऊंगी और करूँगी गरम पानी। गरम पानी हो गया है तो मैं इसमें डाली है जाली और एक चम्मच सरसों का तेल। सरसों का तेल मैं इसलिए डाली है कि इसमें सरसों तेल डालने से ऐसा होता है कि जो मैं ये गोझिया डाली है वो एक दूसरे में चिपकेगा नहीं। और सभी गोझिया को डाल करके मैं इसे पंद्रह मिनट तक पकाऊंगी। पंद्रह मिनट बाद मैं ढक्कन खोल करके ये ऊपर वाला जो है वो पानी में अच्छे से डूबा नहीं है तो मैं इसे पलट लूँगी। तो पहले मैं इसे धीरे से पलट लेती हूँ। और पलटने के बाद फिर ढक्कन बंद करके इसे दो मिनट के लिए छोड़ लूँगी। दो मिनट बाद मैं ढक्कन खोल करके इसे देख ली है कि ये पका है कि नहीं। तो इस ये अच्छे से पक गया है। इसे पकने में पंद्रह मिनट समय लगता है। पंद्रह मिनट बाद गोझिया पक के तैयार है तो मैं इसे छन्नी में निकाल लूँगी ताकि इसमें जो पानी है वो अच्छे से निकल जाए।
पानी निकालने के बाद दो मिनट बाद जैसे ये सूख जाता है तो खाने में बहुत अच्छा लगता है। तो अब ये सूख गया है अच्छे से, इसमें पानी नहीं है तो आप ऐसे भी खा सकते हैं अगर हेल्दी खाना खाते हैं तो। नहीं, अगर टेस्टी खाना चाहते हैं तो इसे पीस बना लूँगी ऐसे करके। मैं पीस बना रही हूँ। तो देखिए इसे ऐसे करके मैं छोलनी से काट ली है। आप चाकू से भी काट सकती हैं। आप तावे पे तेल गरम कर लूँगी और इसमें डालूँगी गोझिया। गोझिया डाल करके इसे सुनहरा कलर होने तक पकाऊँगी। अब नीचे वाला परत जो है सो सुनहरा कलर हो गया है तो मैं इसे पलट लूँगी। पलटने के बाद अब ये दोनों तरफ से पक गया है तो इसे निकाल लूँगी। तो जितना गुजिया मैं काट करके रखी है सभी को इस तरह से पका लूँगी। और ये गुजिया और चटनी बहुत टेस्टी लगता है खाने में। आप चाहें तो चाय के साथ भी इसे खा सकते।